नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand का बजट कैसा हो, बेहतर सुझाव पर मिलेगा पुरस्कार। Jharkhand बजट 2023-24 कैसा होना चाहिए यह आप बताएंगे। आगामी बजट को लेकर Hemant सरकार ने हमिन कर बजट पोर्टल और एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, जिसके जरिए आप सरकार को बजट संबंधित सुझाव दे सकते हैं। सर्वश्रेष्ठ सुझाव देने वाले तीन लोगों को Jharkhand सरकार सम्मानित भी करेगी। बता दें, आगामी बजट को लेकर यदि आप Jharkhand सरकार को सुझाव देना चाहते हैं तो तैयार हो जाइए। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने मंगलवार को Jharkhand मंत्रालय में हमिन कर बजट पोर्टल और मोबाइल ऐप का उद्घाटन किया है। इस पोर्टल और मोबाइल ऐप के माध्यम से Jharkhand के आम नागरिक भी अब आगामी Jharkhand बजट 2023-24 से संबंधित अपना महत्वपूर्ण सुझाव राज्य सरकार को भेज सकेंगे। बजट 2023-24 में Jharkhand का बजट कैसा होना चाहिए, इस निमित्त अपना महत्वपूर्ण सुझाव 20 जनवरी 2023 तक ऑनलाइन पोर्टल हमिन कर बजट के माध्यम से भेज सकेंगे। तीन सर्वश्रेष्ठ सुझाव देने वाले व्यक्तियों को राज्य सरकार द्वारा सम्मानित भी किया जाएगा। पूरे उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड कहर ढा रही है। शीतलहर के साथ घने कोहरे ने लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। Jharkhand के कई इलाके शीतलहर की चपेट में है। मौसम विभाग ने इसे देखते हुए राज्य के उत्तर पश्चिम क्षेत्र के जिलों पलामू, चतरा, कोडरमा, लातेहार और लोहरदगा के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं कोडरमा, हजारीबाग और गिरिडीह में भी शीतलहर चलने की आशंका जताई है। इस बीच Ranchi के कांके में न्यूनतम तापमान शून्य डिग्री तक पहुंच गया। यहां सुबह में घास पुआल पर ओस की बूंदें जमी हुई है। बता दें, कांके में दिन का साल का अब तक का सबसे ठंड दिन रहा। इसके साथ ही अधिकतम तापमान में भी तीन डिग्री की कमी दर्ज की गई है। Jharkhand में कोविड 19 के रोकथाम के लिए 114 करोड़। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में मंगलवार को Jharkhand मंत्रालय में कोविड 19 महामारी फंड से संबंधित शासी निकाय की बैठक हुई। बैठक में सर्वसम्मति से यह निर्णय लिया गया है कि वर्तमान में आपदा प्रबंधन प्रभाग की ओर से कोविड 19 की रोकथाम के लिए राज्य आपदा मोचन निधि में राशि की उपलब्धता की स्थिति में कुल 114 करोड़ पाँच लाख संतानवे हज़ार छः सौ रुपये उपलब्ध कराई जाएगी। इसी प्रकार श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग Jharkhand के द्वारा कोविड 19 की प्रथम लहर में मुख्यमंत्री दीदी किचन के संचालन के लिए भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड Jharkhand की निधि से कुल अड़तीस करोड़ चौहत्तर लाख बहत्तर हजार बहत्तर रुपये उपलब्ध कराए जाने की सहमति दी गई है।
मुख्यमंत्री के नेतृत्व में हुई कैबिनेट की बैठक में 31 प्रस्ताव पास। Jharkhand के cm Hemant सोरेन की अध्यक्षता में मंगलवार को कैबिनेट की बैठक हुई। Jharkhand मंत्रालय में आयोजित मंत्रिपरिषद की बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। हेमंत सोरेन कैबिनेट ने Jharkhand के प्रवासी श्रमिकों की सामान्य मौत की स्थिति में भी अंतर्राज्यीय प्रवासी मजदूरों के सर्वेक्षण एवं पुनर्वास योजना का लाभ परिजनों को देने के प्रस्ताव पर मुहर लगा दी है। वहीं राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला Jharkhand में निदेशक के पद पर संविदा के आधार पर डॉक्टर ए के बापुली को नियुक्त करने की स्वीकृति दी गई। बता दें, प्राकृतिक आपदा दुर्घटना की स्थिति में मृत प्रवासी श्रमिकों के पार्थिव शरीर को पैतृक निवास स्थान लाने एवं आर्थिक सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से पूर्व से संचालित अंतर्राज्यीय प्रवासी मजदूरों के सर्वेक्षण एवं पुनर्वास की योजना को Jharkhand के प्रवासी श्रमिकों के सामान्य मृत्यु की स्थिति में इस योजना का लाभ प्रदान करने के प्रस्ताव पर स्वीकृति दी गई है। पारसनाथ महाजुटान में गरजे लोबिन हेम्ब्रम, 24 फरवरी को Jharkhand बंद। Jharkhand के गिरिडीह जिले के मधुबन में मंगलवार को पारसनाथ बचाओ महाजुटान का आयोजन किया गया। इसमें बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम, सालखान मुर्मू, सिकंदर हेम्ब्रम एवं जयराम रमेश समेत बड़ी संख्या में लोग उपस्थित हुए। सभा को संबोधित करते हुए बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि इस मुद्दे को लेकर 24 फरवरी को Jharkhand बंद रहेगा। सत्र के दौरान भी वे सदन में इस मामले को उठाएँगे। बता दें, Jharkhand के गिरिडीह जिले के मधुबन में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई थी। पारसनाथ बचाओ महाजुटान को लेकर न सिर्फ सीसीटीवी कैमरे लगाए गए थे, बल्कि ड्रोन से भी नजर रखी जा रही थी। मजिस्ट्रेट तक की भी तैनाती की गई थी। सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम के बीच बोरियो से विधायक लोबिन हेम्ब्रम सभा को संबोधित करते हुए गरजे। उन्होंने 24 फरवरी को Jharkhand बंद बुलाया है। देवघर में 23 और 24 जनवरी को बीजेपी प्रदेश कार्य समिति की बैठक। 23 एवं 24 जनवरी को देवघर में भाजपा प्रदेश कार्य समिति की बैठक राज्य की राजनीतिक परिस्थिति को देखते हुए काफी महत्वपूर्ण है। ये बातें भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने देवघर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही। उन्होंने कहा है कि राज्य की राजनीतिक परिस्थितियां जिस चौराहे पर खड़ी है उसके चारों ओर भयावह स्थिति बन गई है। Jharkhand में भारत की सबसे निष्क्रिय हेमंत सोरेन सरकार है। हेमंत सरकार हर मोर्चे पर विफल है। सड़क से लेकर बिजली व पानी पर काम नहीं हुआ है। भ्रष्टाचार पर हेमंत सरकार ने पूरे राज्य की जनता को शर्मसार किया है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि मुख्यमंत्री और उनके परिजन समेत झामुमो के केंद्रीय सचिव पंकज मिश्रा पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हुए हैं। टीएसपीसी का एरिया कमांडर बसंत सहित चार नक्सली पलामू से गिरफ्तार। नक्सलियों के खिलाफ पलामू पुलिस को सफलता मिली है। टीएसपीसी का एरिया कमांडर बसंत सिंह उर्फ बच्चन जी सहित चार नक्सलियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इसकी जानकारी पलामू के आरक्षी अधीक्षक चंदन कुमार सिन्हा ने मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है। एसपी के अनुसार बसंत सिंह की प्लानिंग थी कि ठेकेदार, बिजनेसमैन और आम लोगों में दहशत पैदा करने के लिए डराने वाला बयान के साथ वीडियो बनाकर उसे यूट्यूब पर डालकर वायरल किया जाए। एसपी ने बताया है कि पुलिस को मिली गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी की गई।
छापेमारी के दौरान पुलिस को चकमा देकर फरार हो रहे टीएसपीसी एरिया कमांडर बसंत सिंह उर्फ बच्चन जी उर्फ दिवाकर जी को उसके तीन सहयोगियों के साथ गिरफ्तार कर लिया गया है। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा बोले, हम वसुधैव कुटुंबकम में विश्वास रखते हैं। भारत सरकार के जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने मंगलवार को जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल सभी संबंधित देशों के प्रतिनिधियों का गर्मजोशी से स्वागत किया। उन्होंने अपने संबोधन में कहा है कि यह देश वसुधैव कुटुंबकम पर विश्वास करता है, पूरा विश्व एक परिवार है। इस वर्ष जी ट्वेंटी की थीम भी इसी विश्व पर आधारित एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य है। इस शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता के माध्यम से भारत का दृष्टिकोण एकता की एक सार्वभौमिक भावना को बढ़ावा देने व मानव केंद्रित वैश्वीकरण के एक नए प्रतिमान को आकार देने के लिए मिलकर काम करने की है। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने वित्तीय ट्रैक पर जोर देने व इस क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए जी ट्वेंटी की सराहना की और कहा है कि उन्हें इस बात की खुशी है कि समाज के कमजोर एवं पिछड़े वर्ग, खासकर महिलाओं के उत्थान पर जी ट्वेंटी ने विशेष ध्यान दिया है। जेपीएससी से विश्वविद्यालयों में शुरू होगी शिक्षकों की भर्ती। राज्य के विश्वविद्यालय में काफ़ी समय से लंबित शिक्षकों और एकेडमिक स्टाफ की बहाली जल्द शुरू हो सकेगी। इसके साथ ही राज्य के बीएड कॉलेजों पर लगाम भी लगेगा। इससे संबंधित प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में मुहर लगी है। कैबिनेट विभाग की प्रधान सचिव वंदना डाडेल ने बताया कि कैबिनेट ने मंगलवार को तीस प्रस्ताव को स्वीकृति दी है। राज्य के विश्वविद्यालय में शिक्षकों और एकेडमिक स्टाफ की नियुक्ति के लिए 2022 के यूजीसी रेगुलेशन के तहत स्टैट्यूट गठन से संबंधित उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग के प्रस्ताव पर कैबिनेट ने मुहर लगा दी है। पारसनाथ विवाद पर सीएम की है पैनी नजर। मंत्री गिरिडीह का पारसनाथ विवाद अभी पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। सरकार के फैसले के बाद आदिवासी समाज में नाराजगी है। वहीं राज्य सरकार के मंत्री सभी की आस्था का ख्याल रखने की बात कह रहे हैं। बता दें, गिरिडीह के पारसनाथ स्थित समेत शिखर जी को लेकर उपजा विवाद सुलझने के बजाय उलझता ही नजर आ रहा है। आदिवासी समाज का मानना है कि केंद्र सरकार ने आदिवासी समाज की आस्था को नजरअंदाज कर जैन धर्मावलंबियों के पक्ष में पारसनाथ में कई प्रतिबंध लगा दिए हैं। इसको लेकर आदिवासी संगठन में नाराजगी है। धन्यवाद।